नमस्कार दोस्तों, Subscribe कीजिए स्मार्ट हेल्थ टिप्स को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारे इस वीडियो में मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है समूह की परिभाषा, समूह के सूत्र और समूह के नियम पर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। चलिए जान लेते हैं कि समूह की परिभाषा क्या है। दोस्तों, समूह की परिभाषा यह है कि एक मोहल्ले में रहने वाली और एक जैसी सामाजिक आर्थिक समस्याओं का सामना करने वाली 10 से 15 महिलाएं एक लक्ष्य पाने के लिए, अपनी आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए कुछ नियम रख के उस नियम का पालन करके अपने आप चलाने वाली संस्था को स्व सहायता समूह कहते हैं। अब जान लेते हैं कि समूह का सूत्र कौन-कौन सा है। इसमें सबसे पहला सूत्र है नियमित साप्ताहिक बैठक करना। आप अपनी इच्छा से दिन तय कर सकती हैं कि हम सप्ताह में इस दिन साप्ताहिक बैठक रखेंगे। दूसरा नियम साप्ताहिक बचत करना। आप 10 रुपये भी कर सकती हैं या आप 20 रुपये भी बचत कर सकती हैं। यह समूह की महिलाओं द्वारा ही तय किया जाता है कि आप 10 रुपये बचत करेंगी या 20 रुपये। यह समूह की महिलाओं पर आधारित होता है कि आपको कितना बचत करना है। तीसरा सूत्र है दोस्तों नियमित साप्ताहिक लेन देन। चौथा नियमित उधार वापसी, नियमित पुस्तक संधारण, सही हिसाब किताब, शिक्षित समूह, स्वच्छ समूह, नशा मुक्त समूह, स्वस्थ समूह और सुपोषित समूह, ग्राम सभा में सहभागिता। इस प्रकार से स्व सहायता समूह को 11 सूत्रों का पालन करना होता है। अब है समूह के 20 नियम जो इस प्रकार से हैं। पहला नियम है दोस्तों 10 से 15 गरीब महिलाओं का एक समूह बनाना चाहिए। सबकी सहमति से समूह का एक नाम रखना चाहिए। सब सदस्य मिलकर 2 नेत्रियों का चुनाव करना चाहिए, वह है अध्यक्ष और सचिव। फिर समूह के नाम से बैंक में खाता खुलवाना चाहिए और हर महीने बैंक में लेन देन करना चाहिए, जिससे कि किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना खड़ी हो। समूह की साप्ताहिक बैठक के लिए एक निश्चित दिन तय करनी चाहिए। हर बैठक में सभी सदस्य उपस्थित होने चाहिए। सभी सदस्य मिलकर चर्चा करके साप्ताहिक बैठक में करने वाली बचत तय करनी चाहिए। हर बैठक में उसी बैठक का अध्यक्ष चुनना चाहिए। फिर एजेंडा तैयार करके एजेंडा के अनुसार चर्चा करके सही निर्णय लेना चाहिए। समूह की बैठक में ही सारे लेन देन करने चाहिए। सदस्यों की ज़रूरतों की पहचान कर ऋण देकर किस्त और ब्याज को तय करना चाहिए। जैसे कि यदि किसी को साड़ी के लिए पैसे चाहिए और किसी को डॉक्टर जाने के लिए पैसे चाहिए तो आपको सही निर्णय लेकर जिसको पैसे की ज़्यादा ज़रूरत है उसी को देना चाहिए। अगर समूह में पैसे की कमी हो तब इस स्थिति में ऐसा करना चाहिए और समूह में पैसा हो तो आप दोनों को पैसे दे सकती हैं। समूह की पुस्तक लिखने के लिए प्रशिक्षण लिए हुए पुस्तक संचालक को ही रखना चाहिए, जिससे समूह की किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना खड़ी हो। दो साल में एक बार नेत्रियों का चुनाव करना चाहिए, जिससे सभी को मौका मिल सके। समूह की लेन देन साल में एक बार ऑडिट करवानी चाहिए। सरकारी योजना और समस्याओं पर चर्चा करनी चाहिए। बैठक में ही पुस्तक लिखना चाहिए और प्रस्ताव पढ़कर सुनाकर हस्ताक्षर करना चाहिए। समूह के नियम का पालन न करने पर दंड वसूल करना चाहिए। समूह की पुस्तक नेत्रियों के पास ही रखना चाहिए। हर महीने के अंत में पुस्तक संचालक से मासिक प्रतिवेदन तैयार करना चाहिए। दोस्तों, आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। फिर मिलेंगे ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।